कभी-कभी competitive exams के अंदर, जैसे CUET, IPMAT, GIPMAT, जब चार options दिखें, आपको दिमाग ये नहीं लगाना होता कि क्या सही है, आपको दिमाग ये लगाना होता कि क्या सही नहीं है, अगर ये catch पकड़ लिया, ये catch हर कोई नहीं पकड़ पाता है, ये fact पता रहा हूँ, practice से आता है, eliminating the options trick बोलते हैं इसको, hit and trial, अचा इस option से आ रहा है, answer नहीं हा रहा, इस option से answer आ रहा है, options को eliminate करने कुछ करो, भई, ABCD में से 2 तो 100% गलत ही है, तो तुमारी probability of success अब 50% होगी, पहले 25%, भई, 4 में से 1 हो रहा तो 25%, 2 तुमने eliminate कर दिये, अब 2 में से तो एक answer हो सकता है, तो उस case में आप guesswork भी लगा किया सकते हो